एक समय था जब ग्रेग चैपल भारत में बतौर कोच काफ़ी अलोकप्रिय हो गए थे। आ, लेकिन उनके जो भाई हैं Ian chappell वो बिल्कुल उनसे अलग हैं और काफ़ी खेल भावना का परिचय देते रहते हैं समय समय पर और उनका जो cricket का ज्ञान है वो वास्तव में काबिल तारीफ़ है। वो कई कॉलम्स भी लिखते हैं, बहुत निष्पक्ष होकर लिखते हैं और अभी हाल में ये जो चर्चा छिड़ी थी Virat Kohli और Steve Smith की, हालांकि वो ऑस्ट्रेलियन हैं और एक ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी की ही चर्चा चली है किसी दूसरे देश के खिलाड़ी के साथ, तो यहाँ पर उन्होंने देश काल परिस्थिति जो है इनको बिल्कुल साइड पर रखा, देश को बिल्कुल साइड पर रखा और cricket के हिसाब से अपना निर्णय सुनाया। उन्होंने कहा कि बतौर कप्तान अगर बात की जाए तो Virat Kohli बेहतर हैं Steve Smith की तुलना में, और अगर बल्लेबाज के तौर पर एक संपूर्णता देखता देखना चाहते हैं आप बल्लेबाजी में तो भी Virat Kohli उनसे बेहतर हैं। आपको याद होगा कुछ दिन पहले ब्रायन लारा ने भी कुछ ऐसा ही कमेंट किया था। उन्होंने कहा था हालांकि जब टेस्ट cricket की बात आती है तो Steve Smith थोड़े से हावी लगते हैं, भारी लगते हैं, लेकिन उसके अलावा अगर हम संपूर्णता की बात करें और तमाम फॉर्मेट्स की बात करें तो उसमें Virat Kohli उन पर निश्चित तौर पर भारी साबित होते हैं। मैं भी आपसे जानना चाहता हूं कि आपकी व्यक्तिगत राय क्या है, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर देर सवेर जो है कभी ना कभी चर्चा छिड़ ही जाती है और Steve Smith के चाहने वालों की भी भारत में कमी नहीं है, क्योंकि cricket जो है बिल्कुल यहाँ धर्म की तरह लिया जाता है और यहाँ काफ़ी लोग हैं जो Virat Kohli के फ़ैन हैं, तो Steve Smith दोनों के बीच में बटा हुआ है मामला। लेकिन Ian chappell ने एक तरह से इस चर्चा को फिर से हवा दे दी है Virat Kohli के पक्ष में बोलकर। आप अपनी राय से हमें अवगत ज़रूर कराएं, लेकिन अगर मैं व्यक्तिगत तौर पर देखूं तो बड़े मैचों की अगर हम बात करेंगे, अगर तो बड़े मैचों को चाहे वो वनडे ही क्यों ना हो, उसमें Steve Smith कहीं ना कहीं भारी पड़ते हैं, क्योंकि 2015 का वर्ल्ड कप आप देखिए, उसमें वर्ल्ड कप जिताने में उनका बहुत बड़ा हाथ था, बहुत अच्छी अच्छी पारियां उन्होंने खेली, लेकिन नॉकआउट में वर्ल्ड कप में अगर हम Virat Kohli का प्रदर्शन देखते हैं तो बहुत ही सामान्य दर्जे का है, बहुत ही औसत दर्जे का है, कई तो बहुत ही मैचों में वो ज़्यादा स्कोर ही नहीं कर पाए हैं बिल्कुल भी। और अगर हम क्लासिकल शॉट्स की बात करते हैं तो उसमें Virat Kohli भारी पड़ते हैं, क्या उनके फ्लिक शॉट, क्या उनके कवर ड्राइव। लेकिन अगर आप Steve Smith को देखेंगे तो अजीबोगरीब स्टांस से वो खेलते हैं। हालांकि गेंदबाज के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होता है कि उनके आखिर वो टिप्पा कहाँ डालें, कहाँ पर गेंद करें, ये बहुत उनके लिए परेशानी का सबब होता है किसी भी दुनिया के किसी भी गेंदबाज के लिए। और अगर हम तीसरा पक्ष देखें तो Steve Smith जो है वो ज़्यादातर Anchor role में दिखाई देते हैं, लंगर डालकर, हिंदी में कहा जाए लंगर डालकर खेलते हैं, एक जगह खूंटा गाड़ कर खेलते हैं और लंबी पारी खेलने में यकीन करते हैं। लेकिन Virat Kohli के साथ ऐसा नहीं है, Virat Kohli परिस्थिति के हिसाब से अपने गेम में गियर चेंज करते हैं। कई बार आपने देखा होगा टी ट्वेंटी में बिल्कुल रने बॉल खेल रहे हैं, जब रन की जरूरत जब ज़रूरत ही नहीं है तेज़ खेलने की और भारत सहजता के साथ जीत रहा है तो वो ज़्यादा अतिरिक्त श्रम नहीं लगा करते।
श्रम का अपव्यय नहीं करते। और अगर आ, उनको लगता है कि बहुत तेज़ खेलना है तो ऐसी भी उनकी पारियां जब उन्होंने पचास एक गेंदों पर नब्बे प्लस की पारी खेली है उन्होंने टी ट्वेंटी में। तो इस तरह से कुल मिलाकर हर एक की अपने प्लस और नेगेटिव पॉइंट्स हैं, लेकिन मुझे व्यक्तिगत तौर पे लगता है कि टेस्ट cricket में थोड़ा स्लाइटली एज है Steven Smith को, और Virat Kohli कंसिस्टेंट है, लगातार रन बना रहे हैं। और अगर हम टी ट्वेंटी में तो खैर अनडाउटेडली Virat Kohli बहुत ऊपर हैं। 2014 का वर्ल्ड कप उठाइए आप, 2016 का वर्ल्ड कप उठाइए, टी ट्वेंटी की बात कर रहा हूं मैं, दोनों वर्ल्ड कप में वो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे। और उसके अलावा आईपीएल 2016 वाला, उसमें मुझे याद है 900 से ज़्यादा उन्होंने रन बनाए अकेले, Virat Kohli Virat Kohli दिखाई दे रहे थे उस आईपीएल के अंदर। तो टी ट्वेंटी में तो कोई मुकाबला ही नहीं है, Virat Kohli कहीं ऊपर है। वनडे में भी Virat Kohli बहुत ऊपर है, लेकिन बड़े मैचों में, नॉकआउट मैचों में अगर हम देखेंगे तो मामला बराबरी का है या कहीं Steven Smith भारी नजर आते हैं Virat Kohli पर। टेस्ट cricket में औसत के लिहाज से निश्चित तौर पर वो बेहतर हैं, Steve Smith काफ़ी बेहतर हैं, और परफॉर्मेंस क्योंकि कंसिस्टेंट है Virat Kohli का, तो हम उनको आंक नहीं, हल्का नहीं आंक सकते। लेकिन आप कुल मिलाकर आप ये कहेंगे कि जहां वनडे और टी ट्वेंटी में Virat Kohli बेहतर हैं तो Steven Smith काफ़ी पीछे हैं, बड़े मैचों को अगर छोड़ दें, नॉकआउट मैचों को छोड़ दें, तो वहीं टेस्ट cricket में जितना अंतर वनडे में या टी ट्वेंटी में दोनों के बीच में है, टेस्ट में उतना अंतर दोनों के बीच में दिखाई नहीं देता। दोनों बहुत प्रतिस्पर्धी लगते हैं। कभी वर्ल्ड रैंकिंग में स्मिथ नंबर वन बन जाते हैं तो विराट नंबर दो हो जाते हैं, कई बार विराट उनको पीछे छोड़ देते हैं रैंकिंग में। तो ये जो स्वस्थ प्रतिस्पर्धा है दोनों के बीच में, वो उससे cricket रिच हो रहा है और दर्शकों को एक अच्छा cricket देखने को मिल रहा है। अपनी राय से हमें अवगत कराएं और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।